तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel helping hand traders में। तो guys Anupam Rasayan India limited quarter two दो हज़ार इक्कीस बाईस का रिजल्ट आ गया है। तो चलिए रिजल्ट की ओर बढ़ते हैं, पर उससे पहले
अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिए।
ताकि आप stock market और रिजल्ट से रिलेटेड सारी जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकें। तो चलिए बिना देरी करे सीधा रिजल्ट की ओर बढ़ते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं जो रिजल्ट है वो मिलियंस में दिया गया है, हम इसको करोड़्स में करके बताएंगे। पहले कॉलम में हमें इस क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है, सेकंड कॉलम में लास्ट क्वार्टर और थर्ड कॉलम में लास्ट ईयर के सेकंड क्वार्टर का रिजल्ट। सबसे पहले हम बात करेंगे कंपनी के टोटल रेवेन्यू की। तो इस क्वार्टर में रहा two thousand five hundred fifty, two hundred fifty five crore का टोटल रेवेन्यू जनरेट हुआ। लास्ट क्वार्टर में था two thirty seven point nine crore का और लास्ट ईयर था two thirty eight point nine crore का। अगर हम कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो इस क्वार्टर में था two hundred four point nine crore का टोटल एक्सपेंस, लास्ट क्वार्टर में था वन नाइन्टी फोर करोड़ और लास्ट ईयर था two hundred five point three crore का टोटल एक्सपेंस। अगर हम बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट्स की टैक्स पे करने से पहले, तो इस क्वार्टर में कंपनी के प्रॉफिट्स रहे 502 करोड़ के, लास्ट क्वार्टर में 439 करोड़ और लास्ट ईयर थे 336 करोड़। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कंपनी के जो प्रॉफिट्स है टैक्स पे करने से पहले वो इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर दोनों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा आए हैं। अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट्स की टैक्स पे करने के बाद, तो इस क्वार्टर में रहे 360 करोड़, लास्ट क्वार्टर में थे 320 करोड़ और लास्ट ईयर थे 262 करोड़। गाइस टैक्स पे करने के बाद भी कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर दोनों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बढ़कर आए हैं। कंपनी का जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा आया है। गाइस अगर हम कंपनी के अर्निंग्स पर शेयर की बात करें तो इस क्वार्टर में रहे three point five nine rupees के earnings per share, last quarter में थे थ्री पॉइंट टू रुपीज़ के और लास्ट ईयर थे थ्री पॉइंट थ्री सिक्स रुपीज़ के। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं कंपनी के अर्निंग्स पर शेयर भी कंपनी के प्रॉफिट्स की ही तरह इस क्वार्टर में लास्ट क्वार्टर और लास्ट ईयर दोनों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा आए हैं। कंपनी का जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा आया है। गाइस इसके अलावा कंपनी ने अपना एक डिविडेंड भी डिक्लेयर करा है। कंपनी ने अपना फर्स्ट इंटर्म डिविडेंड डिक्लेयर करा है जो कि है ज़ीरो पॉइंट फाइव रुपीज़ का interim dividend, five percent equity share face value जिसकी दस रुपीज़ की है। तो उसकी जो रिकॉर्ड डेट कंपनी ने डिक्लेयर करी है वो है एटीन नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन और कंपनी ने उसकी जो पेमेंट डेट डिक्लेयर करी है वो है एट दिसंबर। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आप stock market और रिजल्ट से रिलेटेड सारी जानकारी सबसे पहले प्राप्त कर सकें।